देखिए सवाल नमबर साथ इसमें कहता है कि समान उचाई वाले दो सम्बेलनों की त्रिज्याओं में एक अनुपात दू का अनुपात है तो उनके आयतनों और बी में कहता है कि वक्र प्रिष्टों में क्या अनुपात होगा देखिए आपको दो सम्बेलन दिया हुआ है ठीक है और ये दोनों की उचाई जो है समान है और त्रिज्याओं का अनुपात दिया हुआ है एक अनुपात दो तो सबसे पहले तो हम मान लेंगे हैं पर यहां देखिए सवाल नमबर साथ यह मान लेंगे कि माना पहले बेलन की त्रिज्या तथा उचाई क्रमसा आरवन तथा एच है दूसरे बेलन की त्रिज्या तथा उचाई क्रमसा आरवन तथा एच है देखिए दोनों बेलन की उचाई है उसको हमने एच लिखा है यह सवाल में ही कहा है कि समान उचाई वाले यानिकि दोनों की उचाई क्या है समान है ठीक है चाहिए था आप इसको एच देड़ी सकते हैं कोई दिकत नहीं है लेकिन दोनों का वेलो ऐलों क्या है बरावर है यहाँ पे देखिए दोनों की त्रिज्या को हम आरवन आट-टू मान लिये हैं देखिए पहले बेलन की तरिजिया R1 और दूसरे बेलन की तरिजिया R2 है पहले बेलन की उचाई H1 और दूसरे बेलन की उचाई H2 है ठीक है और सवाल में आपको दिया हुआ है दोनों जो बेलन की जो तरिजिया है उसका अनुपात दिया हुआ है यानि कि R1 बटा R2 एक हेलू आपको दिया हुआ है तो सवाल कहता है कि आयतन का अनुपात निकालिए इसका और इसका यह दोनों का जो आयतन का अनुपात है कितना होगा और बी में कहता है कि यह दोनों का बक्र प्रिस्ट का जो छेतरफल है उसका अनुपात कितना होगा यह आपको निकालना है ठीक देखिए, एक अनुपात, दो दिया हुआ है, दोनों तृजाओं का अनुपात, और इतना बराबर हम मान लेते हैं, के, अब यहां देखिए, आरबन, एक यहां आके बटा हो जाएगा, आरक्या गाजट चला जाएगा, यहां पे, और यहां पे क्या है, दो, बराबर, के, ठी लिख सकते हैं और यहां देखिए और टू बटा दो ब्राबर के लिख सकते हैं ठीक है देखिए इतना ब्राबर भी के है और इतना ब्राबर भी के है तो हम दुनों को अलग-अलग ब्राबर करके लिख लिए है तो आरबन ब्राबर के और टू ब्राबर टू के यहां है टू के ठीक है और दोनों की उचाए तो समान है तो सवाल में कह रहा है अब यहां देखिए सवाल नंबर ए कहता है कि आइतन का अनुपात निकाले तो हम सबसे पहले क्या करेंगे कि पहले जो बेलन है पहले बेलन का अनुपात निकालेंगे बेलन कहतान का अनुपात क्या होता है पाई आर स्क्वाइर तो आरवन है आरवन का स्क्वाइर एच यहां देखिए यहां पर त्रिज्या आरवन है और उचाई एच वन है ठीक है अब यहां देखिए पाई आरवन आरवन का मान है के यानि कि k का square और h1 इसको solve करते हैं तो pi k का square करेंगे तो k square और h1 यानि कि इस बेलन का item निकाले तो इतना आया अब इस बेलन का निकालते हैं यहां देखिए दूसरे बेलन का item देखिए यहां पर अनुपात लिख दिये हैं यहां अनुपात नहीं item होगा ठीक है यानि कि पहले बेलन का item इतना आया और दूसरे बेलन का item निकालते हैं इसका होगा pi और दूसरे बेलन की देखिए तरज्सिया है r2 यहां पर r2 का square और यहां पर देखिए उचाई क्या है H2 है अब देखिए पाई R2 इसका मान 2K है तो हैं लिखेंगे 2K इतना का स्क्वाइर और H2 देखिए H2 और H1 दोनों क्या है समान है चाहे E लिखे चाहे E लिखे दोनों में कोई अंतर नहीं है ऐसा सवाल में कह रहाए देखिए कि उचाई क्या है समान है ठीक है तो H2 के जगा पर हम H1 भी लिख सकते हैं इसको सॉल्व करते हैं पाई 2K का स्क्वाइर करेंगे तो यह हो जगा 4K स्क्वाइर और H1 इसको सही से लिखते हैं तो देखिए 4 पाई Found दूसरे पिलन का इतन है पाई four पाई के अस्क्वाइर H1 देखिए यह और यह दोनों समान इसलिए इक कट गया, उपर एक नीचे चार, यानी कि एक अनुपात चार, तो इसका तो हम आंसर लाद दिये हैं, कहा रहा था कि दोनों बेलन के आइतन का अनुपात निका लिए, तो यह है । एक अनुपात चार, अब भी में कहता है कि बख्र फ्रिष्टों में क्या अनुपात है, तो इसका वक्र प्रिष्ट निकालते हैं और इसका निकालते हैं यहां देखिए लिखेंगे फीर पहले बेलन का वक्र प्रिष्ट 2 pi r1 h1 देखिए पहले बिलन की तरीजिया r1 है और उचाई h1 है इसलिए 2 pi r h ठीक है अब यहाँ देखिए 2 pi r1 r1 का देखिए मान कितना है k है तो यहाँ पर r1 के जगा पर k होगा और h1 यह पहले बिलन के वक्र फ्रिस्ट है फिर देखिए दूसरे बिलन का वक्र फ्रिस्ट 2 pi और दूसरे बिलन की तरीजिया है r2 और उचाई है h2 यहाँ देखिए 2 pi r2 देखिए r2 ब्रावर 2 k है तो यहाँ लिखेंगे 2 k और h2 यानि कि दूसरे बिलन की जो उचाई है और पहले बिलन की जो उचाई है दूनों क्या है बरावर है तो h2 के जगाप हम h1 भी लिख सकते हैं देखिए 2 में 2 से गुना कर देंगे यह हो जगा 4 pi k h1 ठीक है इसको गुना करेंगे तो इतना होगा बिलन का वाकर फिर 2 pi k h1 है और दूसरे बिलन का है 4 pi k h1 देखिए यह और यह दुनों बरावर है तो है कैंसिल हो गया उपर 2 नीचे 4 देखिए 2 दूनी का 4 उपर 1 नीचे 2 यानि कि 1 अनुपात 2 यह आपका आंसर हो गया आंसर हो गया